समर टाइम है, बाहर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। मैंने गाड़ी को एक जगह पर खड़ी कर दी है और एसी भी स्टार्ट कर दिया है, लेकिन इसके साथ साथ मेरी गाड़ी स्टार्ट भी है, क्योंकि एसी को ऑन रखने के लिए गाड़ी का स्टार्ट होना बहुत ज़रूरी है। मेरे दिमाग में क्वेश्चन आया कि अगर इसी तरह मैं गाड़ी स्टार्ट करके आइडल पोजीशन पे एक घंटे खड़ा रहा तो मेरी गाड़ी कितना फ्यूल कंज्यूम करेगी। तो ये टोटली डिपेंड करता है आपके इंजन सीसी के ऊपर। अगर आपकी छोटी कार है, माइक्रो कार है 800 सीसी से 1000 सीसी तक, तो आपकी गाड़ी अगर एक घंटे स्टार्ट रहती है तो वो 600 हंड्रेड ml fuel consume करेगी। अगर आपकी गाड़ी 1.2 लीटर मतलब 1200 सीसी है तो फिर वो लगभग सवा लीटर फ्यूल कंज्यूम करेगी। और अगर आपकी गाड़ी 1.5 लीटर है तो वो एक लीटर 660 ml 1.6 litre fuel consume करेगी। और जैसे जैसे इंजन कैपेसिटी बढ़ते जाएगी वैसे वैसे आपका फ्यूल का कंजम्पशन बढ़ते जाएगा।